बच्चों, क्लास सिक्स की साइंस की क्लास में आपका एक बार फिर से स्वागत है। बच्चों, हम पढ़ रहे थे इकाई पाँच तंतु से वस्त्र तक। तो इस चैप्टर में बच्चों हम लोगों ने ये जान लिया था कि पादप रेशे क्या होते हैं, जांतव रेशे क्या होते हैं और संश्लेषित रेशे क्या होते हैं। साथ ही बच्चों हमने ये भी जान लिया था कि रेशेदार पौधों के उत्पादन के लिए भूमि जो है किस प्रकार की होनी चाहिए। तो हमने जाना था बच्चों कपास के लिए कैसी भूमि होनी चाहिए, और तो कपास के लिए बच्चों काली मिट्टी वाली भूमि होनी चाहिए, और इसके बारे में हम लोगों ने डिटेल पढ़ लिया है। आज हमें पढ़ना है पटसन के बारे में। बच्चों ये पटसन का पेड़ आपको पौधा दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो ये जो पटसन का जो पौधा होता है जिसे जूट भी कहा जाता है, यह एक क्या है, पादप रेशा है। पादप रेशा से तात्पर्य आपको पता ही है, पादप रेशे किसे कहा जाएगा, जो पेड़ से प्राप्त होते हैं। तो ये जो होता है जूट, वो पटसन जो पौधा होता है उसके तने से प्राप्त किया जाता है। ये जो तना दिख रहा है ना आपको, तने से प्राप्त किया जाता है। और भारत में जो जूट की खेती होती है वो मेन रूप से पश्चिम बंगाल, असम और बिहार में होती है बच्चों। हम्म, तो इसके पौधे ज़्यादातर जो है वो पश्चिम बंगाल, असम और बिहार में पाए जाते हैं। और ये जो पटसन की खेती होती है वो कछार की मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी के लिए अधिक उपयुक्त होती है, यानी उन्हीं मिट्टी में इसका बुआई किया जाता है बच्चों। और तीन महीने बाद इसमें जो है वो पीले रंग के फूल दिखाई देने लगते हैं। पटसन के बीज बच्चों वर्षा ऋतु में ही बोए जाते हैं और पटसन के पौधे आठ से दस फीट लंबे होते हैं। ज़्यादा इनकी लंबाई नहीं होती है, आठ से दस फीट होते हैं, ठीक है। और बहुत ऊंचे ऊंचे पेड़ से नहीं होते हैं, तो ये पौधे के रूप में ही होते हैं और आठ से दस फीट होते हैं। आठ से दस फीट से मतलब ये है कि जैसे आदमी जो है छः फुट होता है उससे थोड़ा सा होगा, वो लंबा होगा, लेकिन बहुत ऊंचा पेड़ नहीं होता है इसका, ठीक है। और तीन महीने में इसमें पीले पीले कलर के फूल दिखाई देने लगते हैं। सामान्यतः पटसन की फसल को पुष्पन अवस्था में ही काटते हैं, यानी जब उसमें पुष्प लगे होते हैं, फूल खिले होते हैं, तभी इसको काट लिया जाता है, क्योंकि इसी अवस्था में ही पटसन के तनों से लचीले और मजबूत जूट के रेशे प्राप्त किए जा सकते हैं। अधिक समय होने पर पटसन के तने जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, कड़े हो जाएंगे। ये जो एक तना है ना, ये कड़ा हो जाएगा। जब उसमें फूल खिला रहता है पीले पीले कलर का, तभी हम इसकी कटाई कर लेते हैं। और इसके बाद जो है क्यों ऐसा किया जाता है, अगर ये ज़्यादा दिन हो जाएंगे तो इसका जो तना होगा वो कड़ा हो जाएगा, जिसके कारण इससे जूट जो है वो निकालना, जूट के रेशे निकालना कठिन हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें से निकाला कैसे जाता है बच्चों, तो सबसे पहले जब इसकी कटाई कर ली जाती है तो जो इसकी पत्तियां दिख रही हैं, दिख रही हैं ना पत्तियां, ये पत्तियों को और शाखाओं को जो है वो अलग छोटे छोटे जो करके हटा दिया जाता है। तो केवल जो रहता है इन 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 सबको हटा दिया जाता है, केवल इसका तना बचता है। तो ढेर सारे तने जब बचेंगे तो उन तनों को जो है वो बांध दिया जाता है और इकट्ठा कई तने हो ले लेते हैं और तनों को बांध करके क्या करते हैं, तालाब में जो है या किसी रुके हुए पानी में, ऐसा नहीं कि नदी में जाकर रख देंगे पता चला वो बह गया, तो क्या करते हैं उसको किसी बंधे हुए तालाब में या तालाब में या अगर कहीं पानी रुका हुआ है उसमें डुबो करके रख देते हैं। तो चार पाँच दिन तक जो है इसको पानी में वैसे ही पड़ा रहने देते हैं। फिर क्या होता है बच्चों कि जब ये चार पाँच दिन तक पानी में इसके तनों का, तने जो है ढेर सारे पड़े रहते हैं, तो जो इसका मुलायम भाग होता है, जो ऊपरी भाग जो थोड़ा थोड़ा मुलायम होता है वो गल जाता है पानी में पड़े पड़े और रेशे जो हैं वो स्पष्ट दिखाई देने लगते हैं। तो अब ऐसा क्यों होता है? तो यह क्रिया जो है वो जल में जो पाए जाने वाले जीवाणुओं के द्वारा होती है। ठीक, यह प्रक्रिया पटसन की रेटिंग कहलाती है। क्या कहलाती है? पटसन की रेटिंग कहलाती है। गले हुए पटसन के तनों को हाथों से झटका दे करके पीटा जाता है, ने हाथ से करके उसको पटक पटक के पीटते हैं। और इसके बाद क्या होता है, उसमें से जूट के तंतु जो होते हैं, जो ये पतले पतले से इसमें जूट निकलेंगे, तो जूट के तंतुओं को खींच करके निकाला जाता है। इस प्रकार प्राप्त जूट जो होता है वो जो तंतु होते हैं वो छः से लेकर के आठ फीट लंबे होते हैं और हल्के पीले रंग के भी होते हैं। चिकने तथा कपास के रेशे की तुलना में कुछ अधिक मजबूत होते हैं। चिकने चिकने से रहेंगे और कपास का जो रेशा होता है उसकी तुलना में थोड़ा अधिक मजबूत होंगे और हल्के पीले रंग के दिखाई देंगे। और जूट का प्रयोग जो है वो रस्सी में, डलिया में, बोरा में, टाट पट्टी में और दरी आदि बनाने में किया जाता है। तो आपने देखा होगा, रस्सी देखी है, डलिया भी देखा होगा, बोरा तो देखा ही होगा, टाट पट्टी वगैरह भी देखा होगा। तो जिसमें देख दिखते हैं ना आपको पीले पीले से, हल्के पीले रंग के, ब्राउन ब्राउन से कलर के जो है धागों से मिलकर के बना होता है, उसे क्या कहते हैं, जूट कहते हैं। तो इसका प्रयोग जो है रस्सी वगैरह, डलिया, बोरा, टाट पट्टी बनाने में किया जाता है। और आजकल तो बच्चों ऐसा हो गया कि जूट से बहुत अच्छे अच्छे सजावटी सामान भी बनाए जाते हैं। तो इस प्रकार बच्चों पटसन के खेती के लिए कैसी मिट्टी ज़रूरी है, जलोढ़ मिट्टी चाहिए है या कछार की मिट्टी चाहिए है। और ये पटसन या जूट जो है कहाँ से प्राप्त होता है, तने से। ठीक है, ध्यान दीजिएगा कहाँ से प्राप्त होता है, तने से। तने बाकी और शाखाएं सब अलग कर दी जाती है। जो तना जो मोटा वाला होता है उसको ढेर सारे तनों को बांध करके और रुके हुए पानी में रख दिया जाता है। जो इसका मुलायम भाग होता है वो गल करके अलग हो जाता है, है? और जो जीवाणुओं के द्वारा होता है ये पानी में जो पान जो जीवाणु पाए जाते हैं, और यह प्रक्रिया जो है वो पटसन की रेटिंग कहलाती है। गले हुए पटसन को जो है वो फिर क्या करते हैं, पटक देते हैं, हाथ से पटक के या झटका दे दे करके जो है उसका जो गला वाला भाग है वो हट जाता है। फिर इसके बाद जो तंतु होते हैं खींच खींच के निकाल लिए जाते हैं, छः से आठ फीट लंबे होते हैं और हल्के पीले रंग के होते हैं। और इनको इनसे मिल करके जो है हम अपनी उपयोग उपयोग वाली चीज़ें बनाते हैं, डलिया, बोरा, रस्सी। ठीक है, तो ये हो गया पटसन के बारे में बच्चों हम लोगों ने जान लिया आज। अब हम आगे बढ़ते हैं सूती धागे की कताई। बच्चों कपड़ा जो होता है, सूती कपड़ा आप लोग सब जानते ही हैं, तो अब वो बनता कैसे है, धागों से मिलकर के बनता है। तो वो धागे कहाँ से आते हैं, उन धागों की कताई की जाती है। तो वस्त्र बनाने से पहले जो कपास या जूट होता है उसके जो तंतु हमें मिले हैं उनको धागों में पहले परिवर्तित किया जाता है बच्चों। पहले पतले पतले से धागे बनाए जाते हैं। तो इसको समझने के लिए स्वयं धागा बनाने का प्रयास कीजिए। इसके लिए एक प्रक्रिया दिया है, क्रियाकलाप दिया हुआ है। तो इसमें लिखा है कि कुछ हाथ, एक हाथ में कुछ रुई पकड़ना है, दूसरे हाथ के अंगूठे तथा तर्जनी के बीच कुछ रुई को चुटकी से पकड़िए और धीरे धीरे रुई से बाहर खींचिए तथा रेशों को लगातार ऐंठते रहिए। इसे दो भागों में बांटिए। पहले भाग को ऐसे ही रहने दीजिए, इसके दूसरे भाग को ऐंठते हुए धागे के रूप में बदल दीजिए। तो बच्चों जो ये आ, हम लोगों ने देखिए रुई से धागा बनाने की कोशिश की, रुई को धीरे धीरे खींचते गए और लपेटते गए हैं। तो दोनों भाग जो थे उस उनको बारी बारी से खींच करके तोड़ने का प्रयास करिए। आप देखिए तो आप देखेंगे कि रेशे के अधिक ऐठे हुए भाग, जो अधिक ऐठा हुआ भाग है उसको तोड़ने में जो है वो अधिक बल लगाना पड़ रहा है ना। तो और जबकि वो नॉर्मल जो हमारा कपास रहेगा तो उसको हम अगर तोड़ते हैं तो जल्दी आसानी से जो है रुई टूट जाती है या अलग हो जाती है। अगर इससे ये निष्कर्ष निकलता है बच्चों कि अगर ऐठा हुआ भाग है तो उसको तोड़ने में दूसरे की अपेक्षा अधिक बल लगाना पड़ रहा है, यानी ऐंठने से जो तंतु हैं उनकी मजबूती क्या हो रही है, बढ़ जा रही है बच्चों। तो रेशों से धागा बनाने में रुई के एक पुंज से रेशों को खींचकर हम ऐंठते ही जाते हैं। ऐसा करने से रेशे क्या होते हैं, आस मतलब पास पास आते जाते हैं और धागा बन जाता है। यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, कताई कहलाती है। ठीक है, तो कताई के लिए एक जो है हस्त तकुआ का उपयोग किया जाता है, जिसे हस्त तकुआ कहते हैं और इसे तकली भी कहा जाता है। और तकली की सहायता से जो है वो कताई की जाती है और हाथ से प्रचलित जो कताई है उसमें उपयोग आने वाली एक अन्य युक्त चरखा भी है। तो ये देखिए बच्चों, यहाँ पर चित्र भी बना हुआ है चरखे का, आप लोगों ने देखा होगा गांधी जी भी चरखा काटते थे और अपना जो उससे धागा बनाते थे, इसके बाद कपड़ा बनता था और कपड़ा बनने के बाद फिर वो अपना बना ही कपड़ा पहनते थे। तो कताई के लिए जो है वो चकली का प्रयोग किया जाता है, तकली का प्रयोग किया जाता है और ये इसके लिए इसको चरखा भी कहा जाता है, जो हाथ से इसको काटते हैं। हस्त तकुआ भी इसे कहा जाता है बच्चों। यहाँ बच्चों देखिए दिया भी हुआ है कि स्वतंत्रता आंदोलन के समय राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी ने ब्रिटेन के मिलों से बने आयातित कपड़ों का बहिष्कार किया था तथा चरखे के द्वारा हाथ के कते धागों से बुने वस्त्रों का प्रयोग करके इसे लोकप्रियता प्रदान किया था। इस प्रकार चरखे से बुने वस्त्रों को खादी का नाम दिया गया। तो अभी भी बच्चों खादी भंडार करके हर शहर में दुकानें हैं जहाँ पर खादी के ही वस्त्र मिलते हैं, जो कि स्वयं जो है वो बनाए जाते हैं। और अब हम आगे सीखेंगे बच्चों धागे से किस तरीके से वस्त्र को बनाया जाता है। तो धागे से वस्त्र बनाने की कई विधियां हैं, उसमें से प्रमुख है बुनाई तथा बंधाई। ठीक है, तो प्रमुख कौन सी विधियां हैं, बुनाई और बंधाई।
बुनाई और बंधाई के बारे में बच्चों हम नेक्स्ट वीडियो क्लास में पढ़ेंगे। आज के लिए बस इतना ही। तो बच्चों हम लोगों ने आज क्या क्या जाना? आज हम लोगों ने बच्चों पटसन के पौधे के बारे में जाना कि ये पौधा जो है वो कितना बड़ा होता है, कैसा कलर इसमें कैसे कलर के फूल खिलते हैं और कब इसकी कटाई की जाती है। और ये भी जाना बच्चों कि ये कछार की मिट्टी के लिए जो है कछार की मिट्टी में पाया जाता है, जलोढ़ मिट्टी जिसे कहा जाता है, उसमें जो है अच्छे से उगता है। और जूट का जो प्रयोग है, इसी को पटसन को ही बच्चों जूट कहा जाता है। इसका प्रयोग करके हम दैनिक उपयोग की वस्तुएं बनाते हैं, जो कि आप लोगों ने देखा ही होगा। साथ ही बच्चों इस वीडियो में हमने ये भी जाना कि सूती धागे की कताई जो है किस तरीके से की जाती है। तो इसमें सबसे पहले कपास या जूट के तंतुओं को जो है वो फोल्ड कर करके या मोड़ मोड़ के जो है वो क्या करते हैं, हम रेशे के रूप में बनाते हैं या धागे के रूप में परिवर्तित करते हैं। ऐंठने के बाद जो है वो क्या बन जाता है, धागा बन जाता है। और ऐसा करने से क्या होता है, रेशे जो होते हैं उसके पास पास आते जाते हैं और यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, कताई कहलाती है। और कताई करने के लिए बच्चों हस्त तकुए का भी प्रयोग किया जाता है, जिसे तकली कहा जाता है। और ये देखिए चरखा है जिसे हाथ से चलाते हैं और इसके माध्यम से भी जो है वो क्या किया जाता है, कताई किया जाता है। तो कताई करके जो है, कताई के पश्चात जो धागे बनते हैं उनको रील पर लपेट दिया जाता है। तो कताई करके या चरखे का प्रयोग करके या हस्त तकुए का प्रयोग करके हम क्या करते हैं बच्चों, धागों को बनाते हैं। फिर इन्हीं धागों को जो रील होती है आपने देखा होगा उस पर लपेट दिया जाता है। तो इस प्रकार से बच्चों आज के लिए इतना ही। ये सब चीज़ें हम लोगों ने जान ली है। कल हम जानेंगे कि धागे से वस्त्र किस तरीके से बनता है और उसकी जो प्रमुख विधियां हैं बुनाई और बंधाई के बारे में। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा पढ़ाना पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक बच्चों मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। और बच्चों ये वीडियो क्लासेस एकदम निःशुल्क हैं, आप भी इसका लाभ लीजिए और दूसरे बच्चों को भी प्रेरित कीजिए। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो क्लास में।